नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि आप हर बार एक ही क्वेश्चन की खोज में लगे रहते हो YouTube पे, Facebook पे, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि हम किस तरह से सोशल मीडिया से पैसे कमा सकते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में YouTube भी आता है, Instagram भी आता है, Facebook भी आता है। बट आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो मैं करने वाला हूँ Facebook के बारे में। जी हाँ, Facebook से किस तरह से पैसे आप कमा सकते हैं और कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे आप Facebook से पैसे कमा सकते हैं। आज की जो Video है हो सकता है कि आपके लिए एक वरदान साबित हो, क्योंकि इस Video में मैं वो स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा बताने वाला हूँ। मीन्स कि हम डिवाइड करेंगे अपने वीडियोस को पार्ट्स में। आज मैं जो आपको इन्फॉर्मेशन बताऊंगा उसने आपने अपने मोबाइल पे कर लेना है और उसके बाद धीरे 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 जैसे मैं आपको Video हमारी आती रहेगी तो आपने उस स्टेप्स को फॉलो करते जाना है ताकि आपकी अर्निंग में कोई दिक्कत ना आए। तो जो मैं आपको अभी तरीका बताने वाला हूँ उन सभी तरीकों को अपना के आप Facebook से बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो बिना देरी के करते Video को स्टार्ट। मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं Profit Techno YouTube चैनल। तो करते हैं दोस्तों Video को स्टार्ट। दोस्तों ये सबसे पहली बात है, आपका एक अकाउंट होना चाहिए Facebook पर। अगर आपका अकाउंट है Facebook पर, वो आजकल तो सबका ही अकाउंट होता है, तो ऐसा कोई बात नहीं कि किसी का अकाउंट नहीं होगा। आजकल क्या होता है कि अगर आपका Facebook पे अकाउंट है और आपके 3 से 4 हज़ार भी फ्रेंड्स हैं, आप उसको ही अपना पेज पे कन्वर्ट कर सकते हो, तो आपका जो है पेज एक बन जाएगा। देखो आपका अगर Facebook का अकाउंट है तो आपका एक Facebook का पेज भी होना चाहिए, तो जिसके ज़रिए होगी वो अर्निंग जो स्टार्ट होती है ना, वो Facebook पेज पे ही हमें अर्निंग होती है। अगर आपको नहीं पता कि Facebook का पेज किस तरह से बनाया जाए तो उसके लिए एक अलग से Video बना देंगे, वो आपकी चिंता वाली बात नहीं है। सारी की सारी वीडियोस यूट्यूब की, सॉरी Facebook की जितने भी अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से अर्निंग करनी है, सारी की सारी जो Facebook की जो वीडियोस हैं वो हमारे चैनल पे आपको मिलती जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या किया, अपना आपका Facebook अकाउंट है और उसके बाद आपका एक होना चाहिए Facebook पेज। ठीक है, अब आपने क्या करना है, आपने आपने देखना है कि आपका इंटरेस्ट कहाँ पे है। आपका इंटरेस्ट चाहे आपका ट्रैवल में है, तो अगर आप ट्रैवल बहुत करते हैं तो आप ट्रैवल की Video बनाना स्टार्ट कर दें। अगर आप घर बैठे, जैसे कि अगर लेडीज़ हैं तो कुकिंग करते हैं, तो कुकिंग का शौक़ है, नए नए आप खाने बनाते रहते हैं, तो आप उसका Video बना के वहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका कोई और अपना बिजनेस में ही शौक़ है और बिजनेस के रिलेटेड ही आप Video बना सकते हैं, तो वो भी आप अपने काम की Video वहाँ पे डाल सकते हो। बट Video ऐसा बनाए, कंटेंट ऐसा क्रिएट करें ताकि लोगों को बोर मत हो करना। आपने आप लोगों को बोर नहीं करना, आपने अपनी वीडियोस को लोगों को ऐसा ज्ञान देना है ताकि लोग आपका जो Video देखना पसंद करें और कंटिन्यूसली देखते रहें। मीन्स कि अगर आपका सपोज नेक्स्ट टाइम वीडियो भी आता है तो लोगों को लगे यस कि मुझे यार उस Video का इंतज़ार था, ये वीडियो तो मेरे लिए बहुत ही यूज़फुल साबित हुई है। तो आपने इस तरह का कोई वीडियो चूज़ करके आप बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं यूट्यूब पे दे सकते हो कि कौन-कौन से वीडियोस पे आपको काम करना चाहिए। जो वीडियोस का आपको अच्छा लगता है वो आप, आप भी अपने Facebook पे वीडियो बना सकते हैं। तो लोगों को वीडियो पसंद आना चाहिए। बेसिकली कोई भी एक ऐसा आप एक कंटेंट चूज़ करना है जिसको लोग पसंद करें, जो आपको मैंने बताया कि चाहे वो ट्रैवल का है, चाहे कुकिंग का है, चाहे वो आपके बिजनेस के रिलेटेड है। तो फर्स्ट काम आपने ये करना है। अब आपको ये समझ आ गया कि Facebook के पेज होना चाहिए तो आप पैसे कमा सकते हैं, बट Facebook के पेज के जरिए भी दोस्तों उसमें भी कई अलग-अलग तरह की कैटेगरी होती है जिसके जरिए आप पैसे कमा सकते हैं। सबसे पहले जो कैटेगरी आती है वो फेसबुक एड्स होती है। ये फेसबुक एड्स को भी आपने पहले मोनेटाइज करना है, आपने इनेबल करना है। उसके लिए कुछ एक फेसबुक का एक क्राइटेरिया होता है, उसको आपने जब लेवल को अचीव कर लिया तो फेसबुक की जो एड्स है वो आपके रील्स पे और आपकी जो लॉन्ग वीडियो पे आना स्टार्ट हो जाएगी और आप पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, सेकंड जो हमारा है स्पॉन्सर कंटेंट। जैसे कि अगर आप स्पॉन्सर्ड, आपने कई न्यूज़ चैनल देखे होंगे कि उनके नीचे जो हेडलाइंस होता है वो किसी दूसरे का कम, किसी दूसरे का ब्रांड का वो यहाँ पे नाम आता है और उसको बाय करने के लिए उसका नंबर वगैरह डिस्प्ले किया जाता है, तो वह एक स्पॉन्सर कंटेंट होता है। जब आपका ये स्पॉन्सर कंटेंट तभी मिलता है, मींस कि आपका जो पेज है काफ़ी हाई रैंकिंग पे जाता है और आपकी वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है, तो आपको लग, दो लोगों को लगता है कि यार जो लोग स्पॉन्सर आपको करना चाहते हैं कि यस ये पर्सन की वीडियोस काफ़ी वायरल होती है और कई लोग इसको वीडियोस को देखते हैं, तो हमें इनको एक स्पॉन्सरशिप ऐड देनी चाहिए। और तब आप क्या करते हो, तब आप अपनी स्पॉन्सरशिप अपनी नीचे हेडलाइंस के या टॉप पे आप लगा सकते हो। ठीक है, तो ये आ, कुछ अभी मैंने आपको दो तरीके बताए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यही काम करना चाहिए और उसके बाद धीरे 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 जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे तो मैं आपको बताता जाऊंगा कि कौन-कौन से ऐसे और भी तरीके हैं जिससे आप फेसबुक पे पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों मान लो कि आपका एक फेसबुक का पेज बन चुका है और आपका जो लेवल था वो आपने अचीव कर लिया है, राइट। अब आपके सामने उसको मैनेज करने के लिए एक फेसबुक ने बहुत सारा अच्छा ऑप्शन दिया है जिसको बोलते हैं कि फेसबुक डैशबोर्ड। फेसबुक डैशबोर्ड के ज़रिए क्या कर सकते हैं आप, जितने भी आपके टूल्स हैं जिन जिनके से आपको इनकम आती है फेसबुक से, तो वो आप वहाँ पे मैनेज कर सकते हो। आप ये चेक कर सकते हो कि आपने आज कितना अर्निंग किया और कितना जो भी आपका मतलब वहाँ पे प्लस माइनस होता रहता है वो सारा का सारा आपको फेसबुक के डैशबोर्ड पर दिखता रहता है। अगर आपके जो फॉलोवर है कम होते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, वो सारे के सारी आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलती जाती है। तो फेसबुक डैशबोर्ड बहुत ही एक इंपॉर्टेंट है अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपको वहाँ पे सारी की सारी अपनी अर्निंग भी शो होने लग जाएगी कि जो अर्निंग आपने किया है, आज किया है या आपने लास्ट ट्वेंटी डेज एट डेज में किया है, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप फेसबुक डैश पे एक क्लिक पे आप चेक कर सकते हो। चाहे वो रील से हो, चाहे वो लॉन्ग वीडियो से हो, चाहे वो फेसबुक स्टार से मिली हो, चाहे वो और तरीका हो फेसबुक। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैंने अभी बताया कि फेसबुक से आप पैसे अर्न कर सकते हो बहुत सारे। तो अगर आप कमाना चाहते हो फेसबुक से पैसे, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप फेसबुक पे स्टार्ट कर सकते हो। अभी आपने सिर्फ एक काम करना है, आपने सिर्फ एक कैटेगरी को चूज करना है। मीन्स कि जैसे कि आपको मैंने पहले बताया कि अगर आपका जहाँ पे इंटरेस्ट है, जो वीडियो आप बनाना चाहते हो, एक वीडियो का टॉपिक ले लो आप। अगर आप एक वीडियो टॉपिक पे काम करोगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। अगर आप अपने वीडियोस में अपने पेज पे अलग-अलग कैटेगरीज के वीडियो डाल दोगे ना, तो आपका पेज जो आपके फॉलोअर है वो भाग जाएंगे, ठीक है। बेटर यही है कि आप एक नीच चूज़ कर लो, मीन्स एक कैटेगरी आपने चूज़ कर लो और उसके ऊपर आप वीडियो बनाना स्टार्ट कर दो, चाहे वो रील्स हो चाहे वो लॉन्ग वीडियोस हो। तो आज की इस फेसबुक के इंट्रोडक्शन वीडियोस में दोस्तों इतना ही। आई होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपके लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।